नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं मारुति सुजुकी अल्टो। अब यार ये जो नाम है ना अल्टो, ये हमारे साथ ऐसा कनेक्टेड है और इसके साथ ऐसा हमारा कनेक्शन है, काफ़ी टाइम से ये चला आ रहा है। और साथ में इस गाड़ी का और ये जो नाम है इसके साथ जो हमारी फीलिंग्स इसके साथ जुड़ी हुई हैं वो तो यार अलग ही लेवल की है, क्योंकि हमने इसको काफ़ी टाइम से देखा हुआ है। ये जो कार है इतनी कैपेबल है नहीं है, ये बहुत सारी डिबेट्स करने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आजकल की जो लेटेस्ट कार आ रही हैं उसमें आप देखेंगे बहुत सारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ आती हैं, बड़े-बड़े इंजन आते हैं, बड़े-बड़े अपग्रेड आते हैं, बट इस कार का जो फील है ना, है तो ये 800 सीसी का इंजन और बहुत छोटा इंजन है, लेकिन ये ऐसी ऐसी जगहों पे परफॉर्म करता है, आपने खुद देखा होगा जहाँ पे बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ जो है ना उसके पसीने छूट जाते हैं। 800 सीसी का इंजन है, छोटा इंजन है, लेकिन जो पहाड़ होते हैं, बड़ी-बड़ी पहाड़ियाँ जहाँ आप गए होंगे, जहाँ कहीं भी आपने देखा होगा, आपको अल्टो ज़रूर दिखी होगी। अल्टो के टेन की बात नहीं करेंगे हम, जो है आज अल्टो जो है 800 सीसी का जो मॉडल आता है, आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो ये जो वीडियो है आज पूरा का पूरा हम मारुति सुजुकी अल्टो जो है, जो 800 सीसी में आती है, आज उसके बारे में बात करेंगे। और 2022 में आपको अल्टो में क्या-क्या चीज़ें मिली, ये जो है पहले से काफ़ी अपग्रेड हो गई है, क्योंकि इसमें जो है लेटेस्ट जो स्टैंडर्ड जो सेफ्टी फीचर्स है वो ऐड हो गए हैं। उसके साथ में जो अपग्रेड्स इसमें आए हैं, फेसलिफ्ट आया, उसमें आपको जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं वो भी आपको मिल जाती है। अल्टो में पहले से जो अपग्रेड्स आए हैं उसमें इसमें बहुत सारे जो फीचर्स हैं वो ऐड कर दिए हैं, जैसे कि आपको इसमें सेफ्टी फीचर्स ऐड कर दिए हैं। साथ में इसमें आपको जो ट्रेंडिंग फीचर्स आते हैं, जैसे कि आपको टच स्क्रीन है, एंड्रॉयड ऑटो है, सब ये सारी चीज़ें जो है एक्सेट्रा आपको इसमें मिल जाएंगी। और साथ में इसमें आपको जो फील है और एक जो ट्रस्ट है वो तो बना ही हुआ है यार हमारा अल्टो के साथ में। तो चलिए आज हम बात कर लेते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें ऑफर होती है और क्या न्यू फीचर्स आपको मिल जाते हैं मारुति सुजुकी अल्टो के। ये जो 800 सीसी वाला जो इंजन है उसमें आपको क्या-क्या चीज़ें ऑफर हो जाती है। तो सबसे पहले जो है इसकी जो प्राइसिंग है वही हम देख लेते हैं। इसने यार इतना हमारा दिल जीता है, साथ में इसकी जो प्राइसिंग है ना वो इतनी बढ़िया तरीके से इनने मैनेज करी हुई है इतने फीचर्स के साथ में। और इसके जो ओवरऑल जो पावर फिगर्स हैं वो कभी किसी ने शिकायत नहीं करी, जो स्पेस है उसके बारे में कभी किसी ने शिकायत नहीं करी कि यार कम है, क्योंकि इस कार को वही लेता है जो इस कार को या तो फर्स्ट टाइम ले रहा है या फिर जिसने टू व्हीलर से फोर व्हीलर पे शिफ्ट किया है। तो यार उसकी शिकायतें कुछ नहीं रहती, क्योंकि बहुत मुश्किल से वो एक कार ले पाता है। तो अंदर का जो स्पेस है, इंजन है, ये सारी जो प्रॉब्लम्स है वो अल्टो में किसी को कभी नहीं दिखी, काफ़ी ज़्यादा ये क्लोज रही हमसे। तो चलिए आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो है इसकी प्राइसिंग मैं आपको बता देता हूँ। मारुति सुजुकी अल्टो जो आप सामने देख रहे हैं ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है वी एक्स आई प्लस, और इसके अगर प्राइसिंग की बात करें तो ये आपको एक्स शोरूम आ जाती है four lakh forty one thousand में। और इसके अगर ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको फाइव लाख एट थाउजेंड मतलब पाँच लाख आठ हज़ार में आपको ये ऑन रोड आ जाती है। और इस वक्त हम हैं मारुति सुजुकी शोरूम के कामठी मोटर्स गर्रा में। तो इससे रिलेटेड या मारुति की किसी भी कार से रिलेटेड आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इनका जो नंबर है और इनका जो एड्रेस है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, तो आप डायरेक्टली कॉल करके या फिर विजिट करके सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो प्राइसिंग हो गई, चलिए इसकी जो की है, अब जो लेटेस्ट फीचर है इसमें ऐड तो कर दिए, साथ में इसकी जो की है इसमें आपको जो रिमोट सेंट्रल लॉकिंग है वो भी देखने को मिल जाती है। तो दोनों जो की है, एक आपको रिमोट फंक्शन के साथ में मिलती है और एक नॉर्मल की देखने को मिल जाती है। फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो यार इसकी जो ओवरऑल विड्थ है, आप देखिए छोटी सी कार है, बहुत कॉम्पैक्ट कार है। सिटी ड्राइव में इससे बढ़िया जो ईज़ है कोई कार आपको नहीं देगी। सिटी ड्राइव इसके लिए बहुत ही ईजी है, कहीं भी आप पार्क कर सकते हैं। विड्थ की अगर बात करें तो इसमें आपको 1515 एम एम की विड्थ मिलती है। और फ्रंट प्रोफाइल की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको मारुति सुजुकी का लोगो मिल जाता है, क्रोम की स्ट्रिप मिल जाती है। हेडलैम्प्स की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको हेलोजन बेस्ड हेडलैम्प मिल जाते हैं। टर्न इंडिकेटर्स जो हैं यहाँ पे आपको हेलोजन मिल जाते हैं। और ओवरऑल नीचे अगर देखें तो आपको जो बम्पर है ये भी आपको जो है चेंज कर दिया गया है पहले से। ओवरऑल कुछ ऐसे लुक्स आते हैं मारुति सुजुकी अल्टो के फ्रंट प्रोफाइल से। अब साइड प्रोफाइल में अगर देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आइकॉनिक इसका एक जो चीज़ है आपको कुछ दिख रही होगी। अगर आपको समझ में आया तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए क्या ऐसी चीज़ है जो अल्टो में पहले भी आती थी और अभी भी आपको सामने दिख रही है। टायर्स की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी प्रोफाइल 145 80 R twelve, twelve inch के इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। व्हील कवर्स जो है इसमें आपको प्रोवाइड होते हैं, टॉप मॉडल है ये तो। और यहाँ अगर देखें तो फेंडर में आपको एक इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, टर्न सिग्नल, जो कि हेलोजन है। ओ आर वी एम की अगर बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं मैट फिनिश में आपको दिया हुआ है। ये जो है आप मैनुअली अंदर से एडजस्ट कर सकते हैं। साइड में अगर देखें तो यहाँ पे ये एसेसरीज़ का पार्ट है और ये आप साइड मोल्डिंग जो देख रहे हैं ये आपको अल्टो में स्टैंडर्ड आ जाता है। अब यहाँ अगर देखें साइड में तो ओवरऑल साइड लुक्स कुछ ऐसे आते हैं मारुति सुजुकी अल्टो 800 के। तो अल्टो 800 की अगर ओवरऑल लेंथ की बात करें तो ये थ्री डबल फोर फाइव मतलब चौंतीस सौ पैंतालीस एम एम की इसकी ओवरऑल लेंथ है। विड्थ मैंने आपको बताई थी 1515 एम एम। इसकी अगर व्हील बेस की बात करें तो ये 2360 एम एम मतलब 2360 की इसकी व्हील बेस मिल जाती है आपको। अंदर का जो स्पेस है मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ, इससे भी कभी किसी को शिकायत नहीं रही कि यार कभी इसका जो इंटीरियर जो स्पेस है कम है या फिर कुछ क्वालिटीज़ में इसमें कॉम्प्रोमाइज़ किया हुआ है। साथ में इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है इसमें आपको 160 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। तो ग्राउंड क्लियरेंस भी जो है इस गाड़ी के अकॉर्डिंग डिसेंट दिया हुआ है, तो कहीं भी आपको इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे कि मैंने बताया कि ऐसे टरेन्स में जाती है जहाँ पे जो बड़ी बड़ी कार्स हैं वो भी प्रॉब्लम करने लगती हैं। तो ये हो गया। तो ऐसे कुछ साइड प्रोफाइल से लुक्स आते हैं। अब रियर प्रोफाइल की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको जो रियर टेल लैम्प्स है यहाँ पे पूरा हेलोजन बेस दिया हुआ है। ये देख सकते हैं पूरा सेटअप यहाँ पे किया हुआ है। यहाँ पे रिवर्स पार्किंग लैम्प मिल जाते हैं, टर्न सिग्नल्स और ये आपके जो ब्रेक लैम्प्स यहाँ पे दिए हुए हैं।
यहाँ पे अगर देखते हैं तो आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प भी दिया हुआ है। अब यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड जो फीचर्स हैं, यहाँ आप देख सकते हैं कि सेफ्टी के लिए आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं पॉइंट्स। तो यहाँ पे देखें तो वन टू टू पॉइंट्स आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। यहाँ पे सेंटर में देखें तो यहाँ पे सुजुकी का लोगो और यहाँ पे अल्टो की बैजिंग। अब यहाँ कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेंसर या कुछ नहीं दिया हुआ है, आपको नॉर्मली यहाँ से की इंसर्ट करना पड़ेगा और आपका जो बूट स्पेस है यहीं से आपको एक्सेस करना पड़ेगा। और बूट स्पेस की बात है तो वो हम देख लेते हैं। तो इसको मैं यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको alto 800 में यार पार्सल ट्रे भी मिल रहा है टॉप मॉडल में। फीचर्स जो है ना अंदर और भी बढ़िया बढ़िया हैं, वो हम देखने वाले हैं। तो चलिए ये हो गया। बूट स्पेस की बात करें तो अल्टो में आपको 177 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। ठीक है, इस सेगमेंट के लिए ठीक है, कोई इशू नहीं रहा है, तो बूट स्पेस भी इसमें काफ़ी इनफ मिल जाता है। ये हो गया। इसके नीचे अगर देखें तो आपको स्पेयर व्हील देखने को मिल जाता है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो है सेम साइज़ का आपको इसमें स्पेयर व्हील देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। बूट स्पेस आपको यहाँ पे मिल जाता है। क्लैडिंग भी आपको यहाँ मिल जाती है। कई लोग जो है कॉस्ट कटिंग कर जाते हैं यहाँ पे भी, बट यहाँ पे आपको कॉस्ट कटिंग नहीं मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब अगर हम साइड प्रोफाइल की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको जो है फ्यूल फिलर कैप दिया हुआ है। अब इसके अगर फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको इसमें 35 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। इसकी जो माइलेज है काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाएगी। यार आपको कितनी माइलेज मिलती है अल्टो में वो मुझे आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। एयर आई क्लेम की बात करें तो इसमें आपको 22 से 23 के एम पी एल तक का माइलेज आपको इसमें मिल जाएगा। आपको कितना माइलेज मिलता है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई। तो मुझे लगता है वॉक अराउंड जो है सारी चीज़ें हमने देख ली alto 800 के बारे में। अब जो है इसके इंटीरियर की बात कर लेते हैं कि इंटीरियर में आपको क्या क्या न्यू फीचर्स जो है इसमें एड ऑन कर दिए गए हैं मारुति सुजुकी अल्टो में 800 जो मॉडल है उसका। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि आपकी की से आप इसे अनलॉक कर सकते हैं या फिर आपको रिमोट सेंटर लॉकिंग भी इसमें मिल जाती है। डोर पैनल की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको मिल जाता है। काफ़ी टाइम से चला रहा है, कोई इशू नहीं है यार, इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। डोर पैनल में देखें तो यहाँ पे आपको डुअल टोन में मिल जाता है। बाकी यहाँ पे कोई कंट्रोल्स नहीं है, यहाँ पे थोड़ा स्पेस, नीचे थोड़ा स्पेस दिया हुआ है, बॉटल होल्डर वगैरह यहाँ पे कुछ नहीं है। यहाँ अगर देखें तो स्पीकर का ग्रिल दिया हुआ है, इसमें आपको दो स्पीकर का सेटअप मिल जाता है। और यहाँ अगर देखें तो आपकी जो ड्राइवर सीट है वो भी काफ़ी बड़ी सीट दी हुई है, तो इसका जो कुशन है और कंफर्ट है काफ़ी बढ़िया इसमें मिलेगा। हेडरेस्ट जो है आपके फिक्स्ड दिए हुए हैं। अब जो है इसके इंटीरियर में हम देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें ऑफर होती है। सबसे पहले की मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। तो चलिए अब इंटीरियर में देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें आपको ऑफर होती है। तो सीट को मैं थोड़ी पीछे कर लेता हूँ जिससे पूरा व्यू क्लियर आ जाए। यार थोड़ी देर टीटी बंद हो जाओ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि आपका जो स्टेयरिंग व्हील है ये लेदर रैप किया हुआ है, ये एक एसेसरीज़ का पार्ट है। सेंटर में अगर देखें तो आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है और यहाँ पे आपको लिखा हुआ है एयर बैग। तो यहाँ पे आपको एक एयर बैग मिल जाता है और लेफ्ट साइड में पैसेंजर साइड, मतलब ड्राइवर और पैसेंजर साइड आपको एयर बैग मिल जाता है। डुअल एयर बैग का सेटअप किया हुआ है। चलो सेफ्टी की बात हो रही है तो अल्टो में सेफ्टी भी काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाएगी, वो हम बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको A B S E B D जो है स्टैंडर्ड मिल जाता है, साथ में आपको डुअल एयर बैग का सेटअप मिल जाता है। तो ये हो गया।
अब यहाँ पे इस स्टेयरिंग व्हील में कोई एडजस्टमेंट नहीं है यार, आप एक्सपेक्ट मत करो, जो पोजीशन है ना काफ़ी कंफर्टेबल है, कोई इसमें इशू नहीं है। अब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको सिंपली यहाँ पे स्पीडोमीटर मिल जाता है। नीचे एक एम आई डी है जिसमें आपको फ्यूल और बाकी चीज़ों की जो इंडिकेशन है वो दिखाते रहेगा, यहाँ से आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो इसमें आपको ट्रिप भी दे रहा है, ट्रिप बी ए ये हो गया, टाइम, और इसमें आपको जो है ओडोमीटर भी मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल जाती है। यहाँ पे बहुत सारे आपको वार्निंग सिम्बॉल्स देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पे अगर देखें तो आपको जो है वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और राइट साइड में अगर देखें तो आपके हेडलैम्प के पूरे कंट्रोल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। अब इधर अगर देखते हैं तो यहाँ पे आप जो हेडलाइट है उसको लेवल कर सकते हैं यहाँ से। नीचे देखें तो आपको पेडल्स मिल जाते हैं एबीसी पैटर्न में, और यहाँ अगर देखें तो डेड पेडल का कोई भी इसमें ऑप्शन नहीं है, जैसे कि इसमें नहीं आता यार। तो ठीक है, कोई इशू नहीं है यार, गाड़ी तो है इतनी ज़बरदस्त। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि डैशबोर्ड का जो लेआउट है काफ़ी बढ़िया है, हमारे नज़रों में काफ़ी टाइम से बना हुआ है। बट यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी आ गई यार जो इसको एकदम लेटेस्ट बनाती है, वो है इसका सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम। और यहाँ देखो यार, ये क्या है, ये है वॉइस कमांड का बटन दिया हुआ है डेडिकेटेड, तो काफ़ी बढ़िया है, इसमें एडिशन दिया हुआ है। अब ये जो है इंफोटेनमेंट सिस्टम, इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले भी कनेक्ट कर सकते हैं। कभी किसी ने सोचा था कि यार alto 800 में भी ऐसे जो फीचर्स है वो ऐड हो सकते हैं? जी बिल्कुल, आपको alto 800 में ये सारे फीचर्स मिल रहे हैं। ये हो गया। अब यहाँ अगर देखें तो आपको मैनुअल एसी के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। उसके नीचे अगर देखें तो यहाँ अगर आप देख पा रहे होंगे तो आपको यहाँ पे एक यूएसबी का भी ऑप्शन मिल जाता है, यूएसबी एंड ऑक्स का। ये मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं यूएसबी और ऑक्स का यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ अगर देखें तो आपको 12 वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाता है। ये हो गया। अब यहाँ अगर देखें तो थोड़ा स्पेस और यहाँ पे दो कप होल्डर्स दिए हुए हैं। यहाँ अगर देखें तो 5 स्पीड का आपको मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया इसकी शिफ्टिंग है और कोई इशू नहीं आया है इसमें अभी तक गियर बॉक्स में। काफ़ी बढ़िया और रिलायबल गियर बॉक्स है ये। अब यहाँ अगर देखें तो आपके जो पावर विंडो के कंट्रोल्स है ये यहाँ पे मिल जाते हैं। फ्रंट के आपको पावर विंडो मिलते हैं और पीछे के जो है आपको मैनुअली करना पड़ता है। और ये जो है आपका जो हैंड ब्रेक है यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो ये हो गया। अब सीट्स की अगर बात करें तो कंफर्ट काफ़ी बढ़िया है और इसके जो अंडर थाई सपोर्ट है वो थोड़ा सा मेरी जो हाइट है उसके अकॉर्डिंग थोड़ा मुझे कम लग रहा है, बाकी कंफर्ट काफ़ी बढ़िया मिलेगा। अब टॉप साइड में अगर देखें तो यहाँ पे आपको यहाँ कुछ नहीं दिया हुआ है, ये हो गया। सेंटर में अगर देखें तो आपको I R V M मिल जाता है, कोई एडजस्टमेंट नहीं है। और यहाँ अगर देखें तो आपको कैबिन की लाइट मिल जाती है जो कि हेलोजन है। और यहाँ पे जो है आपको माइक मिल जाता है जो कि कॉलिंग के फंक्शन है वो यूज़ करने के लिए। और लेफ्ट साइड में हम देख लेते हैं एक बार तो यहाँ पे भी आपको कुछ नहीं दिया हुआ है। तो ये हो गया। और ग्लव बॉक्स कहाँ बोल रहे हैं यार हम, ग्लव बॉक्स में देख लेते हैं। ये जो है काफ़ी बड़ा ग्लव बॉक्स है, डिसेंट इसमें स्पेस मिल जाता है आपको। तो चलिए ये सारी चीज़ें हो गई। अब मुझे लगता है कि सारी चीज़ें यार मैंने आपको बता दी है, अगर कुछ मिस्ड आउट हो गया होगा तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता देना। तो चलिए ये सारी चीज़ें हो गई। अब जो है हम रियर सीट का कंफर्ट देख लेते हैं। तो इसको मैं बंद कर देता हूँ और यहाँ से मैं अपनी जो सीट है उसको अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेता हूँ। तो ये जो है अब जो है मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो गई है। तो हम रियर सीट का जो कंफर्ट है वो हम देख लेते हैं।
यहाँ आप देख सकते हैं कि जो डोर पैनल है यहाँ पे भी आपको डुअल टोन का फिनिश किया हुआ है। ये देख सकते हैं आप जो पीछे के जो विंडोज़ हैं उसको मैनुअली आपको रोल डाउन और रोल अप करना पड़ेगा। ये हो गया। पीछे के आपके पैनल्स जो है डोर पैनल्स, उसमें आपको कुछ भी यहाँ पे स्पेस नहीं मिलता। सीट्स की अगर बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको बेंच स्टाइल में पूरी सीट मिलती है और रेक्लाइन एंगल इसका भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है आपको, और जो हेडरेस्ट है वो भी आपको फिक्स्ड मिल जाते हैं। ये हो गया। अब जो स्पेस है वो हम देख लेते हैं कितना आपको ऑफर होता है। तो ये आप देख सकते हैं कि जो रियर सीट है उसमें मेरे को स्पेस अभी थोड़ा थोड़ा मिल रहा है। ये जो है कर्व इसमें दिया हुआ है तो थोड़ा स्पेस इतना जो है स्पेस मेरे को मिल रहा है नी रूम में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फुट स्पेस भी काफ़ी बढ़िया मिलेगा आपको। अंडर थाई सपोर्ट भी डिसेंट है, एकदम बढ़िया मैं नहीं बोलूँगा इसे, बट सीट इसमें ऐसी है कि आप जो है दो एडल्ट इसमें इजीली बैठ सकते हैं और एक जो बच्चा है वो यहाँ पे बैठ के ट्रैवल कर सकता है। बाकी जो रिक्लाइन एंगल है और सीट का जो कंफर्ट है ना वो आपको बढ़िया मिलेगा, कोई शिकायत नहीं है इसमें। और अगर नीचे देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फ्लोर है इसमें माइनर सा एक हम्प मिल जाता है। अब जो है रियर सीट से आपका जो फ्रंट डैशबोर्ड है मारुति सुजुकी अल्टो 800 का कुछ ऐसा दिखता है। देखने में काफ़ी प्रीमियम अब लगने लगा है क्योंकि नए नए जो फीचर्स हैं आपको इसमें एड ऑन हो गए हैं। तो चलिए ये सारी चीज़ें हो गई। अब जो है इसका जो इंजन है, जो इसकी मेन जो जान है, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं और वो देख लेते हैं हम। तो चलिए ये सारी चीज़ें हो गई स्पेस का। तो चलिए यहाँ से हम इसे देख लेते हैं। इसको आप जैसे ही पुल करेंगे तो आपका जो इंजन भी है वो ओपन हो जाएगा। तो ये है मारुति सुजुकी अल्टो 800 का 800 सीसी का इंजन। अब इसकी अगर पावर की बात करें तो इसमें आपको 47 bhp का मैक्सिमम पावर मिल जाता है और 69 Nm का टॉर्क इसमें देखने को मिल जाता है। तो यार ये जो इंजन है काफ़ी रिलायबल रहा है। पावर जो है ना इसको आप जो पेपर है उसमें आप जज नहीं कर सकते। ये ऐसी ऐसी जगहों पे जाता है जहाँ पे आप इसका अगर पेपर में देख के जज करोगे तो आप बिल्कुल इसको भरोसा नहीं कर पाओगे कि यार ये ऐसी ऐसी जगह पे परफॉर्म करता है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। थ्री सिलेंडर इंजन है, रिफाइनमेंट इसका आपको बढ़िया मिल जाएगा, कोई इशू नहीं है। मारुति के जो इंजन होते हैं उसके रिफाइनमेंट में कोई इशू नहीं होता, काफ़ी बढ़िया रिफाइन इंजन है। यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको इंसुलेशन नहीं दिया हुआ है एनवीएच लेवल को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि इसका रिफाइनमेंट काफ़ी बढ़िया मिलेगा। इसकी अगर माइलेज की बात करें तो इसमें आपको 22 से 23 के एम पी एल का माइलेज भी मिल जाता है। अब यहाँ अगर देखें तो A B S E B D की यहाँ पे यूनिट भी आपको मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। तो देखा आपने ओवरऑल जो सारे जो फीचर्स हैं मारुति सुजुकी अल्टो 800 में पहले से काफ़ी एडवांस हो गई है। सेफ्टी फीचर्स इसमें ऐड हो गए हैं और जो न्यू जो फीचर्स होते हैं जैसे आपने एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले भी देखने को मिल गया आपको इसमें, और साथ में इसमें आपको जो वॉइस कमांड का फीचर है वो भी आप कहाँ ही भूल रहे हो, क्योंकि alto 800 में आपको वो भी ऑफर होता है। साथ में ये जो लुक्स हैं यार, ये तो जो है ना काफ़ी लोगों की जो फीलिंग्स है इसके साथ जुड़ी हुई है, तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी मारुति सुजुकी अल्टो 800 में। alto 800 की हम प्राइसिंग की एक और बार बात कर लेते हैं। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है vxi plus। ये जो है आपको एक्स शोरूम आ जाता है फोर लाख फोर्टी वन थाउजेंड में, और इसके अगर ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको फाइव लाख एट थाउजेंड में ऑन रोड आ जाती है। तो कैसी लगी ये कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। थैंक यू सो मच। जय हिंद।